Happy Navratras. तो आज की रेसिपी उन लोगों के लिए है जो व्रत रखते हैं और ऑफिस भी जाते हैं। तो ये बहुत ही सिंपल सा सैलेड है जो आप लंच में खा सकते हो और गारंटी आपको चार घंटे भूख नहीं लगेगी। बहुत ही आसान है बनाना। shakarkandi की चाट बनाएंगे हम। आप ये देख सकते हो, ये मेरा टिफ़िन है, इसके अंदर मैंने ये रेसिपी बनाई है। बहुत ही ज़्यादा टेम्पटिंग है, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है और क्विक है। आप डेली भी चाहे तो खा सकते हैं अगर आपने पूरे नौ दिन व्रत रखा है। तो चलिए देखते हैं इसकी रेसिपी। पर ज़रूर लाइक कर देना वीडियो को, शेयर करना और कमेंट करना, और जो लोग नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब। तो shakarkandi की चाट बनानी है तो जाहिर सी बात है शकरकंदी लेंगे और इसको हम कुक करेंगे। तो ये मैंने अच्छे से वॉश कर ली है और हम इसको कढ़ाई के अंदर ही एक किस्म से बेक करेंगे। सही सुना आपने, हम इसको बेक करेंगे, बॉईल नहीं करेंगे, because boil करने में इसके न्यूट्रिएंट्स भी निकल जाते हैं, इसकी स्वीटनेस भी निकल जाती है, है ना। तो उसके लिए आपको एक कढ़ाई चाहिए जो हैवी बॉटम हो जिसका, और आपको बिल्कुल लो फ्लेम पे, सही सुना आपने, बिल्कुल लो फ्लेम पे पंद्रह से बीस मिनट के लिए आराम से इसको बेक करने के लिए रख देना है। बीच में आप आफ्टर टेन मिनट्स एक बार देखिए तो आप देख सकते हो जो पानी है वो सूख चुका है, और आप प्रिक करके देखोगे नाइफ से या फोर्क से, तो मैंने देखा तो थोड़ी सी कसर दोनों में ही बाकी है। तो यानी दस मिनट में नहीं, ये पूरे पंद्रह मिनट के अंदर ये दो जो बड़ी शकरकंदी हैं, कढ़ाई मैंने ली है, इसके अंदर बेक होती हैं। ठीक है, तो अब मैं फिर से इसको ढककर रख दूंगी और फिर पाँच मिनट के बाद आप ये देखो कलर भी चेंज हो गया। अच्छा, यहाँ मैं बताना चाहती हूँ, अगर आपको लगे ना कि आपकी कढ़ाई जल रही है थोड़ा सा, तो थोड़ा छिड़क दे सकते हो आप पानी का, और बस इससे ज़्यादा आपको और कुछ भी ऐड नहीं करना, ना चीनी ना पानी, कुछ नहीं। बस ये देखिए आपकी रेडी है शकरकंदी। बस यहाँ पर आपको क्या करना है, दोबारा से इसको ढक कर पाँच मिनट के लिए बस रख दीजिए ठंडा होने के लिए। तो जो भी कसर होगी ना शकरकंदी के अंदर वो एकदम पक जाएगी और आप बिल्कुल बाज़ार से जैसी शकरकंदी होती है ना वो मिल जाएगी आपको। तो ये आप ये देख सकते हो, जैसे बाज़ार में मिलती नहीं है, कोयले पे वो भूनते हैं, हमने गैस पे बेक कर ली है। आप चाहो तो ना ओवन में भी कर सकते हो। अब मैंने लिया है टिफ़िन जो मेरा मैं लेकर जाती हूँ, और मैंने इसको शकरकंदी को पील भी कर लिया था, और फिर हम इसको कट करेंगे। तो यहाँ पर आप आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप गोल गोल कट कर सकते हो, आप स्क्वायर में कट कर सकते हो। तो ये जो चाट है ना हमारी, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है एंड हेल्दी है। सबसे बड़ी बात है, बेक करने से इसकी जो न्यूट्रिएंट्स वैल्यू है ना वो भी बरकरार रहती है, आपको एक्स्ट्रा स्वीटनेस नहीं डालनी पड़ती है। नहीं तो कुछ लोग कड़ Cooker के अंदर बॉईल करते हैं फिर चीनी भी डालते हैं तो वो मज़ा भी नहीं आता है, ये एकदम बाज़ार के जैसी बनती है। तो यहाँ पर मैंने इसको अपने उसी टिफ़िन के अंदर कट करके रख लिया। मैं डालूँगी इसमें बहुत सारे खीरा टमाटर जो इसके कलरफुल बनाएगा और क्रंची बनाएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले पनीर डालूँगी ताकि, क्योंकि हमारी फुल होलसम मील है तो थोड़ा हैवी रहेगा, आपको फुल रहेगा और आपको प्रोटीन भी मिल रहा है, आपको कार्ब्स भी मिल रहे हैं और साथ में वेजीज भी मिल रहे हैं जो इजीली आपको डाइजेस्ट आप इस चाट को कर सकते हो। तो ये इन ऑल आपका प्रॉपर लंच है। फास्ट में तो है ही है आपके लिए complete meal, but I suggest अगर आपका फास्ट नहीं भी है तो कभी लंच में आप इसको लेकर जा सकते हो और गारंटी आपको दो तीन घंटे तो बिल्कुल भी भूख नहीं लगेगी और आप बहुत अच्छा फील करोगे। और जो ये टेम्पटिंग कलरफुल खाना है ना, इसको देख के वैसे ही इतनी एक्साइटमेंट होती है। सीजनिंग के लिए मैंने इसमें सेंधा नमक, जो व्रत वाला नमक है, वो डाला है। थोड़ा सा मैं इसके ऊपर काली मिर्च का पाउडर डालूंगी और आप चाहे तो चाट मसाला डाल सकते हो, थोड़ा गरम मसाला अगर आप व्रत में खाते हो तो आप ऐड कर सकते हो। अदरवाइज सिंपल नमक और काली मिर्च, अगर लाल मिर्च आप खाते हो तो लाल मिर्च भी डाल सकते हो आप। इसमें कटी हुई जो हरी मिर्च होती है ना, वो भी आप ऐड कर सकते हो, पर मुझे थोड़ा तीखा लगता है तो मैं नहीं खाती। और मैंने इसके अंदर ऐड किया है ये व्रत वाली इमली की चटनी, जो कि मैं हमेशा अपने घर पर बनाकर रखती हूँ। आप यहाँ पर चाहें तो ग्रीन कलर की जो चटनी नहीं होती है, जो सॉरी <laughs> ग्रीन चटनी जो होती है, वो भी आप ऐड कर सकते हो। तो ये आपका एकदम कंप्लीट मील रेडी है लंच बॉक्स के अंदर, तो आप इसको एंजॉय करिए। तो I hope आपको ये शकरकंदी की एकदम डिफरेंट, because हमने इसमें पनीर भी डाला है और घिस के डाली हैं चीज़ें, अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर करना और कमेंट ज़रूर करना। और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है friends, please subscribe. Happy Navratras, enjoy.